लोकसभा चुनाओद दोहजार चौबिस को लेकर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी एक दूसरे से हाथ मिला चुके हैं पियम मोदी जहां फ्रेंट फूट से खेल रहे हैं और इस बार NDA 400 पार करने के कगार पर है तो वहीं विपक्च अपना अस्तितु बचाने के लिए दरदर भटक रहा है सभी विपक्ची दल एक दूसरे से हाथ मिला रहे हैं कि उनकी इज़द बच जाए लेकिन गडवंदन के बाद भी विपक्ची दलों के दिल नहीं मिल रहे हैं पियम मोदी के खौप में साथ तो आ गए हैं लेकिन अंदर ही अंदर एक दूसरे के खिलाब भी हैं बंगाल में ममतव एनरजी कॉंग्रेस को आग दिखा रही है तो वहीं आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस पंजाब में एक दूसरे के खिलाफ है वहीं अब आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच एक और विवाद हो गया है और इस विवाद को सुलजाने के लिए आम आदमी पार्टी ने सुप्रीम कोट का दरवाजा खटखटाया है क्या है खबर बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में दरसल लोकसवा चुनाव से ठीक पहले हाइडरो एलक्ट्रिक प्रोजेक्ट को लेकर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस सरकार में तनातनी बढ़ती दिख रही है पंजाब की आम आदमी पार्टी सरकार सुप्रीम कोट पहुची है पंजाब की आप सरकार ने इमाचल परदेश के मंडी जिले के जोगिंदर नगर में ब्रीटिस निर्मिच सानन हाइडरो एलक्ट्रिक पर योजना को लेकर याचिका दाखिल की है इसमे 99 साल की लीच खत्मोने पर इमाचल सरकार को प्रोजेक्ट के टेक ओवर करने पर रोक लगाने की मांग की गई है पंजाब के जी शादान फरासत ने मामले की जल्द सुनवाई की मांग की है पंजाब में आपकी सरकार है जबकि हिमाचल परदेश में कॉंग्रेस की सरकार है और ये दोनों दल इंदिगर बंदन में सामिल है लेकिन फिर मामले को लेकर मान सरकार को सुप्रीम कोट जाना पड़ा है वहीं से जे आई डिवाई चंदर चूर ने जल सुनवाई का भरोस्वा देते हुए कहा कि अगले हफ्ते इस मामले की सुनवाई करेंगे राजनीतिक रूप से समवेदन सील अंतर राज विवात को उठाते हुए पंजाब की भगवन मान सरकार सुप्रीम कोट पहुची है सरकार ने सूट में कहा है कि लीज की समापती अप प्रसांगिक है क्योंकि परियोजना का रकरकाओ और नवीनी करन राजिद्वारा अपने स्वेन के पैसे से किया गया है ताकि इसकी छमता 48-110 मेगावाट तक बढ़ाई जा सके इसके अलावा ये दलील दी गई है कि सानन परियोजना के बदले में पंजाब ने इमाचल पर देश के लिए 100 मेगावाट की बस्ची जल विद्यूत परियोजना का निर्वान किया था पंजाब ने इमाचल पर दुरबावना पूर्न तरीके से विडली घर पर कबजा करने का इरादा रखने का आरूप लगाया है य परियोजना को उहल नदीव जल विद्यूत परियोजना की रूप में भी जाना जाता है यह वरतमान में पंजाब स्टेट पावर कॉपरेशन लिमिटेट के नियंतरन में है परियोजना से पूरा राजस पंजाब को मिलता है वहीं चूकी लीस खत्म हो रही है हिमाचल के के मंतरी बनने के बाद सही सुखु जानन परियोजना को तुरंत इमाचल परदेश में ट्रांसफर करने की मांग कर रहा है इमाचल की सुखु सरकार ने प्रोजेक्ट के खराब रकरकाओ इमारतों की मरमत बंद करने और जुलाई मार्क टॉली सेवा के खराब रकरकाओ का आर मेच न्यूज और भी वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं